सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटुब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो गढ़े ही असानी से दोस्तों ICT के इंदर काफी तरह की जर्णल एवरिवेशन और ट्रमनोलोजी हो सकती है तो हम क्या करेंगे एक एक टोपिक को सही से समझने की कोशिस करेंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए और इस वीडियो में हम उन जर्णल एवरिवेशन पे ज्यादा फोकस करेंगे जो पहले आ चुके है और जिनके आगे भी आने के संभावना जो हमें इंपोर्ट चाहेगी तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप सभी की सभी पढ़ लेना लेकिन मैं इस वीडियो में आपको जो ज्यादा इंपोर्टेंट है उन पे ज्यादा फोकस करूंगा दोस्तों अगर आप चाहे तो बहुत अच्छे से स्टड़ी करने के लिए हमारा पेड़ कोर्स भ अलग करके हैं इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो कोश्चन है आपको अलग-अलग किया हुए मिलेंगे इसके साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के लाइव मौक टेश्ट देते हैं अगर आपको हमारा पेड़ कोर्स जोइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस वर जा चुके दोस्तों यह important है दो से तीन बार पहले आ चुकी है अब देखिए इसका मतलब होता है basic input output system होता है यह हमें याद रखना जरूरी है और आगे दोस्तों हमारे पास DNS यह हमारे लिए काफी important है और इसका मतलब होता है दोस्तों domain name service या domain name server भी इसे कहते हैं उसके बा दोस्तों हमारे पास F80 file allocation table तो इस तरह की जो एवरिवेसन है यह हमें करना काफी जरूरी है दोस्तों और यह सभी की सभी आप पढ़ जरूर लेना मैं आपको बार बार कह रहा हूं और आगे देखते हैं दोस्तों आगे हमारे पास जैसे की एक छोटी छोटी चीज़े हैं वो हमें पता होनी चाहिए जैसे की यहां पर आप देख सकते कि जिबी जिबी का मतलब क्या होता है गीगावाइट होता यह हम बैसिक चीज़े हैं यह हमें पता होना चाहिए और आगे जैसे यह हैं GUI यह भी पहले portion आ चुका है दोस्तों GUI का full form क्या होता है graphical user interface होता है यह शेकिन और आगे हम देखते हैं एक है दोस्तों MHZ मेगा हार्ट से होता है और फिर है दोस्तों MP3 MP3 का मतलब होता है Moving Picture Expert Group Layer 3 Audio यह हमें पता होना जरूरी है यह भी कोशन आ चुका है और यह आने के संभावना होती है कि एक यह देखिए दोस्तों MP3 यह भी कोशन आ चुका है Moving Picture Expert Group कहा जाता है इसको और फिर है दोस्तों हमारे पास NTFS New Technology File Transfer और उसके बाद देखते हैं दोस्तों जो हमारे लिए इंपोर्टेंट है आर जीवी का मतलब होता है Red Green Blue यह जो हमारे कलर वगरा जो होते हैं उनके बारे में होते हैं कंप्यूटर के अंदर और उसके बाद है जैसे दोस्तों हमारे पास आगे देखते हैं आगे यह देखिए AMD एक हमें यह पता होना चाहिए AMD का मतलब क्या होता है Advanced Micro Device होता है और उसके बाद में जैसे CD CD के बारे में पता होना अचे compact disc होता है और एक यह question आया है दोस्तों पहले CD-ROM की full form क्या है compact disc read only memory होता है दोस्तों यह हमें ध्यान में रखने जरूरी है यह question साइद मेरे को लग रहा है 2018 में या 19 में आया है मेरे को ध्यान में है ऐसा और CD-RW compact disc readable होता है इसका मतलब और फिर दोस्तों एक computer computer की भी हमें पता होना जरूरी है यह कई जो अधर एक्जाम है उनके अंतर यह एवरिवेशन पूछी जा चुके इसका मतलब है कि common operating machine particularly used in technical and educational research इसकी full form है और आगे दोस्तों हमारे पास CPU CPU का मतलब होता है central process unit और कि रहे हमारे दोस्तों अब हम बात करते हैं DVD से related जो हमारी एवरिव application है तो सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि DVD का मतलब क्या है DVD का मतलब है दोस्तों digital video disk होता है और DVD RAM का मतलब है RAM का जैसे हमने पहले भी पढ़ा है कि random SS memory तो यह क्या कि दो दो जो एवरिवेशन उनको जोड़के बनाई गई है जैसे कि नीचे है DVD ROM DVD का हमने पढ़ लि memory होता है तो यह सबी की सबी आप एक वर देख लिना बिलकुल असान है और आगे देखते हैं दोस्तों आगे हमारे पास जैसे कि यह है HDD यह हमारे लिए काफी important है hard disk drive इसका मतलब होता है और फिर दोस्तों LCD यह जो question है दोस्तों यह हमारा zone 2019 के अंदर भी आया था LCD जो हमार पहली जो shift थी उसी के अंदर morning में यह paper आया था तो इसका मतलब है LCD का मतलब liquid crystal displays का मतलब होता है और फिर दोस्तों LED का मतलब है light emitting doid होता है और RAM का हमने पढ़ी लिया और उसके बाद दोस्तों हमें यह पता होना चाहिए कि HDMI का मतलब क्या होता है HDMI का मतलब होता है दोस्तो high definition media interface होता है और उसके बाद देखते हैं दोस्तों और हमारे पास कौन सी important है और जैसे कि यहाँ पर हमने यह देखा HDD hard disk drive हो गया FDD का मतलब है floppy disk drive और आगे देखते हैं आगे कौन सी है हमारे पास आगे जैसे कि हाँ यह जो है दोस्तों यह भी काफी बार आ चुका है USB USB का मतलब क्या होता है इसका मतलब है universal serial bus होता है तो यह हमें पता होना चाहिए और फिर है VGA VGA का मतलब है video graphic array और फिर है VGA RAM video random SS memory यहां पर RAM आ जाए तो उसका मतलब ज्यादा तर यही होगा दोस्तों random SS memory और ROM का मतलब होगा read only memory और आगे देखते हैं दोस्तों आगे हमारे पास SSD solid state disk यह भी कोशन आया था और फिर है दोस्तों हमारे पास SMPS SMPS का मतलब है switch mode power supply होता है दोस्तों यह सभी चीज़े आप याद रखने की कोशिश करना और अगर मैं इनको समझाने लगू कि SMPS क्या होता है कौन सा पार्ट होता है computer के अंदर तो यह जो video घंटों में जाके बन दोस्तों को पता होगा कि SMPS क्या होता है SMPS वो जिसके अंदर से light की wire लगती है और आगे हम देखते हैं आगे हमारे पास कौनची है आगे जैसे की network से related कौन कौनची है यह आप देख सकते हैं वैसे यह ज्यादा important नहीं है फिर भी आपको पता होना चाहिए 2G क्या होता है 3G क्या होता है 4G और 5G क्या होता है 4G का मतलब है 4th generation की जो technology उसे हम कहते हैं 4G कहते हैं और उसके बाद जैसे हमारे पास एक काफी important है FTP FTP का मतलब होता है दोस्तों file transfer protocol और इसमें से question आ चुका है पहले ठीक है तो यह हमें याद रखना ज़रूरी है आगे देखते हैं दोस्त मतलब होता है local area network होता है और इसके बारे में land when man जो है तीन से चार तरह की जो area network है उन सभी के बारे में बात करेंगे आगे की वीडियो है अच्छे से समझाएंगे कि इन में से कैसे question आते हैं अभी आप केवल इसकी full form याद कर लीजिए land का मतलब होता है local area network होता है और फिर है दोस्तों IMAP internet message SS protocol होता है और फिर जी एसम global system for mobile communication और GPRS journal package radio system IP का मतलब होता है internet protocol और और देखते हैं दोस्तों और हमारे पास कोन सी है जैसे की अब देखते हैं हमारे पास Mac है Mac का मतलब है media SS control man का मतलब है metropolitan area network फिर है पी ओपी post office protocol फिर है POP3 post office protocol 3 triple P का मतलब है point to point protocol तो यह हमारे लिए काफी important है दोस्तों यह सभी आप एक बर देख लेना और उसके बाद है जैसे अपनी आगे है यह सभी networks related है SMTP simple mail transfer protocol यह काफी important है दोस्तों इसमें से भी question आया है और फिर है VPN भी आ सकता है यह important है virtual private network फिर है when wild area network फिर है web wireless application protocol और आगे हम देखते हैं जैसे आगे हमारे पास Wi-Fi Wi-Fi का मतलब है wireless fidelity और फिर है WLAN का मतलब wireless local area network और उसके बाद है दोस्तों हमारे पास इसके अलावा कुछ other terminology उनके बारे हम बात करते हैं ATM का मतलब है और उसके बाद दोस्तों हमारे पास IT IT का मतलब है information technology और आगे है हमारे पास दोस्तों ए sorry IEEE इसका मतलब है institute of electrical and electronic engineering यह हमें पता होना जुरूरी है और फिर है ISO international standard organization फिर है पोस्ट पोस्ट का मतलब है power on self test और उसके बाद और वह हमारे पास काफी तरह की चीज़े वह भी हम देख लेते दोस्तों पे एक बार एक नजर दोडा लेते हैं अब देखिए PC PC का मतलब ह होता है CPU का हमने पढ़ा था पहले Central process unit होता है OS का मतलब होता है operating system यूप और उसके बाद जैसे RAM का हमने पढ़ लिया ROM का पढ़ लिया LCD का पढ़ लिया LED का पढ़ लिया और NTFS का भी हमने पढ़ लिया new technology file system होता है और एक हमारा इसके अंदर जैसे FAT है FAT का में यह भी हमने पढ़ लिया फिर डोक का मतलब होता है document यह सभी चीज़े जैसे CD है यह भी हमने पढ़ लिया HD का हमें पता होना चा और DV database हो गया SYS यह भी हमने देख लिया और फिर डेल डिलिट हो गया आगे हम देखते हैं अगे अगर कोई और है तो उसके अंदर WMP window media player यह हमें पता होना चाहिए दोस्तों और TMP temporary होता है और आगे हम देखते हैं आगे यह चीज़े हमने वैसे पढ़ ली लेकिन फिर भी हम दोबारा पढ़ लेते ही हमें पता होना चाहिए दोस्तों क्योंकि इसमें से पहले question आ चुके है MP3 moving picture expert group phase 3 MPEG3 भी इसे कहा जाता है ठीक है यह आप एक और पढ़ लेना और एक और इसके इंदर जैसे JPG है JPG काफी important है यह भी question आ चुका है पहले joint photographic expert group होता है यह भी यह हमें पता होना बहुत जादा जरूरी है इसमें से पहले question आया ग्राफिक्स interchanging format होता है इसका मतलब और आगे हम देखते है दोस्तों आगे आगे आप दोबारा से यह देख सकते हैं इन में से भी जैसे domain DNS यह भी हमने दे दिया हाँ एक चीज और यहाँ पर यह देखे य नई चीज आए है HTTP इसका मतलब होता है दोस्तों Hyper Transfer Protocol और यह जो question है ना दोस्तों HTTPS इसमें से यह question हमारा आया था शायद जून 2019 के इंदर ही आया है HTTPS का मतलब है दोस्तों Hyper Transfer Protocol सीक्यूर इसका मतलब यह होता है जैसे कि आप कई वार website खूल दो उन में कईव में तो होता है HTTP होता है और कईयों में HTTPS होता है HTTPS वहाँ पर यूज़ किया जाता है जहां पर LinkedIn किया जाए जैसे Amazon है Amazon पर हम कोई समान खरीदते हैं तो हम पेमेंट करते हैं तो जहां पर पर पेमेंट की बात आए वहाँ पर होगा HTTPS यूज़ किया जाएगा उसके बाद है दोस्तो हमारे पास HTML HTML का मतलब है Hyper Text Markup Language और उसके बाद जैसे PHP पढ़ लेना और फिर है XML Extensible Markup Language इसका मतलब है तो यह सभी आप एक और पढ़ लेना दोस्तों यह काफी जरूरी है और उसके बाद है जैसे CC हाँ यह question आये था दोस्तों यह भी काफी important है CSS कैसे के dying style sheet इसका मतलब होता है दोस्तों और जैसे आगे SQL SQL का मतलब है structured query language और फिर www यह भी question आये दोस्तों worldwide वैब इसका मतलब होता है और आगे देखते आगे हमारे पास कौन सी important है यह जैसे आप एक और पढ़ सकते है SEO CEO search engine optimization होता है ज्यादा तो जरूरी नहीं है लेकिन फिर भी एक और आप ध्यान देना और फिर हमारे पास MMS यह भी कोशन आया था पहले दोस्तों Multimedia Services का मतलब होता है और आगे देखते दोस्तों आगे हमारे पास कोई और important है तो यह हमने पढ़ ली हाँ एक चीज और Google Google का वैसे नहीं पूछ सकते आप फिर भी पढ़ लेना Google का मतलब क्या होता है Yahoo का Intel का और LG का यह वैसे नहीं पूछ सकते हाँ यह पूछ सकते दोस्तो यह very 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 important है IPV4 internet protocol version 4 इसका मतलब होता है IPV6 internet protocol version 6 इन में से question आया है दोस्तों जून 2019 में इन में से question आया है और 17 में भी इसमें से question आया है इन में से mostly question आते रहते हैं तो यह दोनों एवरिवेशन करना हमाली बहुत ज्यादा जरूरी है तो दोस्तों यह थी हमारी आज की ICT जर्नल एवरिवेशन एंट्रमनोलोजी और हमने पूरी-पूरी कोशिस किये कि हम आपको सभी important एवरिवेशन करवाई लेकिन अगर फिर भी इन में से कोई चीज छूट जाते तो आगे की वीडियो पर आपको करवाने की पूरी-पूरी कोशिस करेंगे अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे का बटन जरूर दबाएए ताके आप हमारी आने वाली वीडियो को असानी से देख सके थैंक्यू दोस्तो दोस्तो अगर आप चाहे तो बहुत अच्छे से स्टड़ी करने के लिए हमारा पेड़ कोश्च भी जोइन कर सकते हैं इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टड़ी नोट्स देते हैं इसके साथ 2012 से लेके दिसमर 2019 तक ओल्डियर कोश्च पेपर देते हैं दोस्तो अगर आपको हमारा पेड़ कोश्च जोइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस वाट्सप नंबर पर कॉंटेक्ट कीजिए